तो है फ्रेंड, कैसे हो? हाई सब बढ़िया होंगे, ठीक हो। फाइनली गाइस आ चुके हैं sidharth malhotra जी की योद्धा के एक और न्यू एपिसोड में वापस। तो योद्धा का आज हमने भाई ग्लिम्प्स देखा भाई, क्या स्ट्रैटेजी भाई। आजकल जो भी बंदा ना नई पिक्चर लेके आ रहा है वो भाई हमेशा यूनिक स्ट्रैटेजी एंड यूनिक भाई प्रमोशन करने का भाई तरीका है वो अप्लाई कर रहा है। हमने लास्ट बार शायद Ajay devgn को देखा था भोला भाई, वो ट्रक छोड़ा था भाई बंदे ने, हर एक शहरों में घूम के आओ भोला लिखा था उसमें। एंड इस बार भाई इन्होंने भी कुछ नया भाई तेरह हजार फीट लंबा पोस्टर, जो कि गाइस आज तक ऐसा किसी भी पिक्चर मूवी ने भाई ऐसा प्रमोशन नहीं किया था, और इस तरह लंबा पोस्टर विदाउट जविन को भाई टच किए भाई, ऐसा तो हमने कभी देखा नहीं। और इन्होंने कुछ यूनिक करने की भाई ट्राई है वो की है। देखो अभी हमने इस पिक्चर का कुछ भी नहीं देखा है, शायद ये अभी दिसंबर में आई थी पिछले साल, जो कि भाई इतनी ज़्यादा मूवीज़ आ रही है तो उनके बीच में ये पिक्चर भाई मेकर ने समझा कि सही रिलीज़ डेट शायद नहीं है भाई, इसको आगे कर दो, जो कि ऐसा मेकर्स ने किया अभी। उस टाइम पे शाहरुख खान की डंकी आ रही थी, प्रवास की सलार, एंड दिसंबर में स्टार्टिंग से एनिमल, सैम बहादुर, बीच में एक दो मूवी और भी आई थी। तो इतनी ज़्यादा मूवीज़ के बीच में रिलीज़ करना, इवन तब तक तो भाई कैप्टन मिलर भी शायद पंद्रह सोलह दिसंबर को ही रिलीज़ हो रही थी, तो उनके बीच में भाई इस पिक्चर को रिलीज़ करना थोड़ा मेकर्स के लिए रिस्की था, तो भाई उन्होंने इसको आगे पुश किया, जो कि एक सही उन्होंने डिसाइड है वो किया था। तो अभी ये पिक्चर आ रही है पंद्रह मार्च को, और अभी ये ग्लिम्प्स डाल रहे हैं फरवरी, और उन्नीस तारीख को भाई इसका टीजर आएगा। इससे पहले अभी तक हमने कुछ भी इस पिक्चर का मटेरियल है वो नहीं देखा है। देखो ये एक एक्शन थ्रिलर पिक्चर है, वो भी गाइस धर्मा प्रोडक्शन की। देखो मैं इसे स्टार्टिंग से मैं क्लैरिफाई कर दूं, इस पिक्चर का बजट अगर आप छोटा मोटा कम समझ रहे हो, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। धर्मा प्रोडक्शन अगर एक रोमांटिक टाइप की एक फैमिली इंटरटेनमेंट पिक्चर भी बनाता है ना, उसका बजट भी कम से कम सौ करोड़ के आसपास तो रहता ही रहता है। और ये एक एक्शन थ्रिलर मूवी है, तो जस्ट इमेजिन कि इसका बजट कितना हो सकता है। अभी काफ़ी कम भी बता रहे हैं सम यहाँ पे इंटरनेट में, बट मुझे नहीं लगता भाई इतना इसका कम बजट है वो हो सकता है। हमने पोस्टर देखा था, अभी पीछे न्यूज़ भी आई थी कि इस पिक्चर का B F X work Red Chillies ने किया है। भाई रेड चिलीज ने अगर बी एफ एक्स वर्क किया है तो इससे ये क्लैरिफाई होता है कि ये पिक्चर किस तरह की रहने वाली है। मतलब B F X, C G I no doubt about, ऊपर से धर्मा प्रोडक्शन है भाई, ये तो चीज़ें हम क्यों बात कर रहे हैं भाई इसकी, ये तो बाप लेवल की रहने ही वाली है। हमें बस यहाँ पे स्टोरी देखनी है और sidharth malhotra की एक्ट देखना है। देखो हमने लास्ट बार इनकी पिक्चर थिएटर में कब देखी थी, याद नहीं है भाई कब देखी थी। यार बंदा ओटीटी पे तो आता ही रहता है, बट थिएटर में thank God Ajay devgn के साथ देखा था शायद इनको लास्ट बार, मेरे को याद नहीं है, बट ये ज़्यादा थिएटर में इनकी कमी मूवीज़ आती है। एंड इंतजार रहेगा, पंद्रह मार्च को आ रही है। और हाँ क्लैश भाई Ajay devgn आठ मार्च को Ajay devgn आ रहे हैं और पंद्रह मार्च को ये बंदा sidharth malhotra आ रहा है। दोनों के बीच में एक वीक का गैप है। और ये क्लैश किस तरह का रहने वाला है मेरे ख्याल में, देखो ये क्लैश यार दोनों की ऑडियंस यूनिक होगी। एक तो यार हॉरर है, दूसरी गाइस एक एक्शन मूवी है, तो दोनों के बीच में super natural horror Ajay Devgan की और ये एक्शन थ्रिलर है, तो यहाँ पे दोनों की ऑडियंस काफ़ी हद तक यूनिक है वो रहने वाली है। और ऊपर से गाइस एक वीक का गैप है एंड ऊपर से पता क्या है, एक क्लैश किसको बोलते हैं, 30-40 करोड़ सिंगल डे में कर सकती है, इवन ओपनिंग ले सकती हैं। तो मुझे इनमें से ऐसी कोई भी मूवी नहीं दिख रही है जो 30-40 करोड़ प्लस नेट बिजनेस है वो कर दे किसी सिंगल डे में। देखो 30-40 करोड़ अगर कोई नेट बिजनेस कर सकती थी मूवी, अगर ऐसी कोई आ रही है दोनों के बीच में क्लैश हो रहा है, इसका मतलब शोज़ काफ़ी कम होंगे। यहाँ पे मुझे लगता है कि जो Ajay devgn की पिक्चर आ रही है 10,000 के आसपास शोज़ मिलेंगे, उस पिक्चर के लिए काफ़ी बड़ा शोज़ काउंट है वो रहने वाला है। देखो वो कोई एक्शन मूवी नहीं है, या उसका कोई बजट 300-400 करोड़ के आसपास नहीं है कि हमें भाई 50 करोड़ के आसपास एटलीस्ट ओपनिंग चाहिए चाहिए यार, वो काफ़ी छोटी मूवी है, जैसे दृश्यम 2 थी, इवन दृश्यम 2 से भाई काफ़ी कम है वो। एंड वो ऐसी मूवी है, एग्जाम्पल अगर उसने 10 करोड़ के आसपास ओपनिंग ली तो बस उसको होल्ड रखना है, और अगर अच्छा खासा होल्ड रख दिया वगैरह एक्सेट्रा 10-12 10-12 भाई उसके उसके लिए काफ़ी अच्छे नंबर होंगे। एंड दूसरा मूव कर रहे हैं यहाँ पे sidharth malhotra की योधा, तो भाई एक वीक का गैप है दोनों के बीच में, और sidharth malhotra भाई 8-10 हज़ार भी शोज मिल गए पहले डे नंबर 1 में, तब भी ह्यूज शोज है वो रहने वाले हैं उनके लिए। और अच्छा खासा पिक्चर चली तब भी ठीक है। एंड 40-50 करोड़ तो भाई ओपनिंग तो नहीं लेने वाली है, ये तो हम सभी को पता ही है। Let's see, अभी देखते हैं वैसे क्या होता है। और एक वीक का गैप है, उसको क्लैश तो बोला ही नहीं जाता है, काफ़ी गैप होता है वो। एंड ऊपर से कोई इन दोनों को हम छोड़ भी दें तो कोई अनदर कोई बड़ी पिक्चर तो रन में है नहीं है, और दोनों को अगर 15,000 के आसपास शोज मिल गए दोनों को ऐड करके, बाकी बच्ची अनदर को, तब भी ये अच्छे खासे शोज को मेरे ख्याल में हो सकते हैं। Let's see, अभी देखते हैं, मटेरियल का वेट करते हैं दोनों का। फिलहाल अभी shaitaan का सिर्फ टीजर ही आया है, अनदर का वेट करते हैं। अभी एक सॉन्ग भी आ चुका है जो कि अभी योधा का सिर्फ ये ग्लिम्स आया और एक पोस्टर आया था काफ़ी टाइम पहले, वो पिछले साल ही आया था I think. और अभी टीजर आ रहा है 19 फरवरी को और आगे ट्रेलर आएगा, मे बी कुछ सॉन्ग्स भी आ सकते हैं, इंतज़ार करते हैं। फिलहाल टाइम काफ़ी कम बचा है, मेकर्स गाइस ऑलमोस्ट एक मंथ पहले पिक्चर का प्रमोशन कर रहे हैं, काफ़ी यूनिक करने की भाई ट्राई है वो कर रहे हैं। Let's see, देखते हैं एक बीच बचे एक महीने में ये किस तरह पिक्चर का हाइप है वो क्रिएट कर पाते हैं और पिक्चर को कहाँ तक ले जाते हैं। और साथ में गाइस हमें तब तक इसका बजट का भी पता चल जाएगा। फिलहाल अभी तो सिर्फ ये मैदान पे उतरे हैं। Let's see, देखते हैं क्या होता है। वैसे इसमें आप सभी का भाई क्या कहना है मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताना। बाकी इस सभी के लिए।